हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और इस वीडियो में जिस सऊदी प्रो लीग के मैच का हम प्रीव्यू करने वाले हैं वो खेला जाएगा अल हिलाल वर्सेस अल तवून के बीच। तो अल हिलाल आप जानते होंगे सऊदी प्रो लीग का वन ऑफ द बेस्ट या द बेस्ट क्लब माना जाता है और इस सीजन अभी तक ये टीम पॉइंट्स टेबल में नंबर वन पोजीशन में चल रही है और ये टॉप कंटेंडर है इस बार सऊदी प्रो लीग का टाइटल जीतने के। फिलहाल 12 मैचेस में इनके 32 पॉइंट हैं, 32 इन्होंने गोल स्कोर किए और लीग में सबसे बेस्ट इनका डिफेंस है, इन्होंने सिर्फ 8 गोल अभी तक कंसीड किए हैं। तो अभी तक परफेक्ट स्टार्ट रहा है अल हिलाल का। जो अल तावून है ये भी एक अच्छे क्लब में यहाँ पे सऊदी लीग में काउंट होता है और ये अल हिलाल से ज़्यादा पीछे नहीं है, ये अभी थर्ड स्पॉट में है। 12 मैचेस में इनके 25 पॉइंट है, 21 इन्होंने भी अच्छे गोल मारे और सिर्फ 9 गोल इन्होंने भी कंसीड किए। तो अल तावून का जो परफॉर्मेंस है वो भी अभी तक काफ़ी अच्छा रहा है। तो दो टॉप सऊदी टीम्स के बीच ये मैच होने वाला है। अब मैं आपको एक बार दोनों टीम का लास्ट मैच का रिजल्ट दिखाता हूँ। तो अल हिलाल ने अपने लास्ट सऊदी लीग के मैच में टू नील से अल फतेह को हराया। मित्रोविच और सालिम अल दबसारी दोनों ने इस मैच में एक एक गोल मारा। अल बुरैक का एक असिस्ट था। वहीं जो अल तवून है इन्होंने अपना लास्ट मैच एक गोललेस ड्रॉ खेला है डमाक के अगेंस्ट। अब फिलहाल इस वाले मैच की बात की जाए, ये मैच अल हिलाल के घर में है। ऑल्दो अल तवून जो क्लब है इनको जरूर टक्कर दे सकती है क्योंकि इनके पास भी कुछ क्वालिटी प्लेयर है, परफॉर्मेंस ये भी अच्छा कर रहे हैं। बट जो अल हिलाल है पूरी सऊदी लीग के मेरे अकॉर्डिंग करेंटली बेस्ट टीम है। दूसरा होम सपोर्ट भी उनके पास होगा। तो अभी के लिए मैं स्मॉल लीग में अल हिलाल को ही बैक करके अपनी टीम बनाने वाला हूँ। बट गाइस एक चीज है, आज के मैच में कुछ 2 से 3 मेन प्लेयर अल हिलाल के नहीं खेलेंगे। मिलिंकोविक सेविक इंजर्ड हो गए हैं, रूबेन नेवेस और एक उनके डिफेंडर है बुलाई करके वो सस्पेंडेड है। तो हो सकता है अल तवून इसका फायदा उठा के अच्छा कर दे, इनको हरा दे। अगर अल तवून इनको हरा देती है तो भी बहुत बड़ा सरप्राइज तो नहीं होगा, लेकिन मैं बैक अल हिलाल को ही करूंगा because of their home advantage. अब गाइस सबसे मेन चीज, इस मैच के लाइनअप आने के बाद जो भी फाइनल टीम में अपडेट होगी वो आपको हमारे Telegram Channel में मिलेगी। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको या तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए। अब हम आ जाते हैं डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप पे और पहले बात करते हैं अल हिलाल की। ये फेवरेट है, अभी मैं इनके मैक्सिमम यानी कि मैं 7 प्लेयर अल हिलाल के पिक करने वाला हूँ। तो अल हिलाल की प्रोबेबल इलेवन पर नजर डालते हैं। बोनो इनके गोलकीपर होने वाले हैं, 4 इनके डिफेंडर होंगे, अब्दुल हमीद, कुलीबेली, अब जो बुलाई है वो सस्पेंडेड है तो मोस्ट प्रॉब्ली तंबक्ती उनके प्लेस में आ जाएंगे और लेफ्ट बैक होंगे शहरानी। फिलहाल इस मैच में अगर दोनों में से किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा, मैं फेवरेट्स अल हिलाल को करूंगा, तो मैं मैक्सिमम डिफेंडर अल हिलाल के पिक करके चल रहा हूँ। अभी मैं इन चार में कोई 3 डिफेंडर पिक कर रहा हूं, लेकिन आपको लगता है क्लोज मैच होगा, दोनों जगह से गोल आएगा, तो आप सिर्फ 2 भी पिक करके एक या 2 डिफेंडर अपोनेंट से भी ले आ सकते हैं, जिससे एक बैलेंस बन जाए। बट अभी मैं कोई 3 डिफेंडर पिक कर रहा हूं और अगर ये बैकलाइन खेली, फिलहाल मेरी टॉप 3 चॉइस है अब्दुल हमीद, कुलीबेली एंड शहरानी। अब जो अब्दुल हमीद है, कुलीबेली है, दोनों अटैक भी बहुत अच्छा करते हैं, सॉरी जो अब्दुल हमीद है, सहरानी है, दोनों अटैक भी बहुत अच्छा करते हैं, डिफेंस वाइज भी अच्छे हैं, जबकि कुलीबली आप जानते हैं इनके डिफेंस के लीडर हैं, हेडर में सॉलिड है, पासेस करते हैं, पीछे से लॉन्ग बॉल देते हैं, टैकलिंग इंटरसेप्शन वाइज अच्छे हैं, पास में चेल्सी नेपोली जैसे क्लब्स में खेल चुके हैं। तो अभी के लिए मैं अब्दुल हमीद, कुलीबेली और सहरानी इन तीन डिफेंडर को पिक कर रहा हूँ। किसी को लग रहा है एक लो स्कोरिंग वन नील टाइप की अल हिलाल विक्ट्री होगी, वो फोर्थ डिफेंडर तंबाक्ती को भी ऐड कर सकता है, बट फिलहाल मैं उनको इग्नोर करके चल रहा हूँ। अब रूबेन नेवेस नहीं है, उनके प्लेस में मोस्ट प्रॉब्ली मालकी आ जाएंगे और उनके साथ डिफेंसिव मिडफील्ड में खेलेंगे कानो। अब नेवेस की मैं न्यूज़ पढ़ रहा था, सस्पेंडेड है। अगर मान लीजिए एक परसेंट वो न्यूज़ गलत होती है जो मेरे को न्यूज़ मिली थी, सर, अगर नेवास खेलते हैं तो मिडफील्ड में आप कंसीडर कर सकते हैं, बट फिलहाल मैं अज्यूम कर रहा हूँ सस्पेंडेड है। मालकी खेलेंगे, अभी मैं इग्नोर कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा खास किया नहीं है, और अभी के लिए मैं कानो को भी इग्नोर कर रहा हूँ, लेकिन कानो जो है डिफेंसिव पॉइंट दे सकते हैं। मे बी अगर आपको इन दोनों में किसी एक के साथ जाना है आप कानो को कंसीडर कर सकते हैं, बट अभी मैंने मालकी कानो दोनों को इग्नोर किया है। अब मैं मित्रोविच, सालिम अल दबसारी, मेलकम इन तीनों को गारंटीड पिक करूंगा। मित्रोविच इनके टेलिस्मैन है अल हिलाल के, ऑलरेडी नौ गोल स्कोर कर चुके हैं, रेड हॉट फॉर्म में, पेनल्टी टेकर भी यही है, क्लियर कट कैप्टनसी ऑप्शन हो जाएंगे इस मैच में। बाकी मेलकम और अल दबसारी भी बहुत बेसी बहुत स्किलफुल प्लेयर हैं, ये भी काफ़ी कभी भी गोल असिस्ट कर सकते हैं, तो मैं इन दोनों को भी पिक करके चल रहा हूँ। एक प्लेयर है माइकल नाम का, थोड़ा सा इनकंसिस्टेंट है, बट मुझे अल हिलाल की इलेवन में और कोई मिडफील्ड में भी बहुत ज़्यादा बेटर ऑप्शन मिल नहीं रहे थे, तो अभी मैं माइकल पे ही ट्रस्ट करके पिक करके गया हूँ, क्योंकि बिना गोल असिस्ट के भी ये बीस पच्चीस सेव पॉइंट देते हैं, और अगर गोल असिस्ट आ दिया वो तो हमारे लिए बोनस हो गई। तो अभी के लिए मैंने माइकल को पिक किया, बट इन केस आपको लगता है माइकल का गोल असिस्ट नहीं आएगा, फ्लॉप होंगे, तो या तो आप मिडफील्ड में एक और प्लेयर है कानो करके उन पर पॉइंट ले सकते हैं, नहीं तो आप सीधे सीधे fourth defender of Al Hilal Tambakti के साथ भी जा सकते हैं, या इनके प्लेस में आप एक्स्ट्रा प्लेयर अपोनेंट का अल्ताउन को पिक कर सकते हैं, बट फिलहाल अभी के लिए मैं माइकल को ही पिक करके गया हूं। तो ये अल हिलाल की इलेवन थी, जो मैं सेवन प्लेयर ले गया, मैं अब्दुल हमीद, कुलीबली और शहरानी ले गया। इसके अलावा मैं मित्रोविच, मेलकम, सालिम अल दफसारी और माइकल इन सेवन प्लेयर को पिक करके गया हूं। बाकी अभी तक के अल हिलाल के सीजन के स्टेट हैं, नौ गोल है मित्रोविच के, सात गोल अल दफसारी के हैं, छह गोल मेलकम के हैं, तीन मिलिंकोविक सेविक और एक कुलीबेली का है। बाकी आप असिस्ट वाला कॉलम देख सकते हैं। अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर से रिमाइंड दिलाऊंगा, इस मैच की फाइनल टीम या अपडेट के लिए आपको ज्वाइन करना है मेरे Telegram Channel से। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको या तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए। अब हम बात करते हैं जो हमारा आज का अपोनेंट है अल तवून की। तो माइलसन इनके गोलकीपर होंगे, मेरे अकॉर्डिंग ये ज़्यादा टेस्ट होंगे इस मैच में। अल हिलाल अपने घर में ज़्यादा अटैक कर सकती है, तो मैं गोलकीपर इनके माइलसन को ही पिक कर रहा हूँ। चार इनके डिफेंडर हैं, अब्दुल मालिक, जिरोटो, अल अहमद और फकई। फिलहाल अभी मैं इनका कोई भी डिफेंडर नहीं ले गया, लेकिन इनके डिफेंस में एक बहुत स्टैंड आउट ऑप्शन है, वो है इनका सेंटर बैक जिरोटो। ये बंदा मुझे याद है लास्ट सीजन तक फ्रेंच लीगा में खेलता था, हेडर में गोल लगा सकता है और टैकलिंग इंटरसेप्शन वाइज भी बहुत सॉलिड है, सिलेक्शन भी आई है। तो अगर आपको कोई इनका डिफेंडर लेना है तो आप श्योरली एनी डे जिरोटो को कंसीडर कर सकते हो, बट अभी मुझे लगता है फेवरेट अल हिलाल है, तो मैं इनका कोई भी डिफेंडर लेके नहीं गया।
मैं अभी मिडफील्ड में दो प्लेयर को शोरली पिक करूंगा। एक है इनका सेंट्रल डिफेंसिव मिडफील्डर मेहदीवी, इनके जो टैकलिंग इंटरसेप्शन नंबर है वो मेरे अकॉर्डिंग सबसे ज़्यादा इंप्रेसिव है इनकी टीम में। इस मैच में भी मैं इनसे अच्छे खासे tackling interception defensive point expect कर रहा हूँ, तो मैं मेहदुई पिक कर रहा हूँ। दूसरा प्लेयर मैं पिक कर रहा हूँ मेदरान। इस प्लेयर के बाद बहुत तगड़ा असिस्ट पोटेंशियल है, ऑलरेडी सीजन चार पांच असिस्ट कर चुका है, एक आध गोल मार चुका है, क्रिएटिविटी भी ऑफर करता है और थोड़ा बहुत डिफेंसिव भी कर लेता है, कॉर्नर्स वगैरह भी लेता है टीम के। तो मैं अभी के लिए महदवी हो गया और मैदरान हो गया, इन दोनों को पिक कर रहा हूँ। बाकी जो फ्लावियो सिल्वा है इनके भी मुझे डिफेंसिव नंबर अच्छे लगे, लेकिन इनका एक माइनस पॉइंट ये था, ये हर एक मैच में येलो कार्ड खा रहे, उससे कुछ पॉइंट वैसे भी माइनस हो जा रहे। अभी मैंने फ्लावियो सिल्वा को इग्नोर किया, बट आप इनको भी मिडफील्ड में कंसीडर कर सकते हैं। I think इस मैच में इनके भी अच्छे खासे डिफेंसिव पॉइंट जरूर आ सकते हैं। तो अभी मैं फ्लावियो सिल्वा हटा के मैडुई और मेड्रान इन दोनों मिडफील्डर को लेके गया हूँ। बाकी अल नसीर ने कुछ खास किया नहीं, मैं इनको इग्नोर कर रहा हूँ। फॉरवर्ड में आपको जॉब पेड्रो और बैरो मिलेंगे, दोनों अच्छे प्लेयर हैं, दोनों ने तीन तीन चार चार गोल मारे हैं। अभी के लिए मैं पेड्रो को लेके गया हूँ, मुझे ज़्यादा सेफ एंड रिलायबल लग रहे हैं। ऑल्दो आप बैरो भी ले सकते हैं, पेसी है, स्किलफुल है, लास्ट सीजन तक ये इटालियन सीरिया में खेले थे, बट मेरे पास एक ही स्पॉट था, मैं गया हूँ जाओ पेड्रो के साथ। आप यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग कॉल ले सकते हैं। दूसरा, अभी तक इस सीजन इनकी पेनल्टी नहीं हुई है, लेकिन जहां तक मुझे लगता है अगर पेनल्टी होगी तो मोस्ट प्रोबेबली जाओ पेड्रो ही पेनल्टी लेंगे, अगर वो नहीं लेंगे तो बैरो ले सकते हैं, बट ज़्यादा चांस उनका ही है। इस वजह से मैं यहाँ पे जाओ पेड्रो को लेके गया हूँ। तो ये अल तावुन की इलेवन थी, जो मैं अभी के लिए चार प्लेयर ले गया। मैं गोलकीपर माइलसन ले गया, इसके अलावा मैं महदुई, मैदरान और जाओ पेड्रो को पिक करके गया हूं। बाकी अभी तक के अल तावीन के सीएन के स्टेट हैं, आप देखिए चार गोल है जाओ पेड्रो के, तीन गोल बैरो के हैं, बाकियों के दो दो गोल है, और बाकी पांच असिस्ट मैदरान, चार मैथ्यूज, दो असिस्ट मैथ्यूई और बाकियों का एक एक असिस्ट है। तो आप जो है इनके स्टेट अच्छे से देख लीजिए, इनके प्लेयर के बारे में अंदाजा हो जाएगा। अब हम आ जाते हैं डायरेक्ट अपनी जो डेमो रफ टीम है उसमें। उससे पहले मैं अपनी prediction बताता हूँ। मैं यहाँ पे एक क्लियर कट टू नील या एक two one Al Hilal victory के साथ जा रहा हूँ। तो अभी ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने अपोनेंट अल ताउन से लिए, मैंने तीन अल हिलाल के डिफेंडर ले लिए हैं, कुलीबेली, अब्दुल हमीद और शहरानी। मिडफील्ड में मैंने सालिम अल दबसारी और माइकल डी ओलिवेरा, जो माइकल है उनको मैंने पिक किया अल हिलाल से, वहां से मैंने पिक किया है। एक महदुई है, एक मेड्रान है। फॉरवर्ड में मैंने जाओ पेड्रो, मेलकम और मित्रोविच को पिक किया है। अब आप सीएससी से जाओ पेड्रो के प्लेस में बैरो ले सकते हैं, या आपको लग रहा है अल जो तावून है स्कोर नहीं करेगी तो आप इन दोनों को भी हटा के मैंने एक थर्ड उनका मिडफील्डर बताया था सिल्वा करके, उनके साथ जा सकते हैं, नहीं तो डिफेंडर लेना आप जिरोटो को पिक करके चल सकते हैं। दूसरा, अगर आपको लगता है अल हिलाल की क्लीन शीट नहीं आएगी तो आप एक जो डिफेंडर इनका सहरानी, उनको हटा के भी चाहे तो जिरोटो जो एक अल तावुन के मैंने बेस्ट डिफेंडर बताए उनके साथ जा सकते हैं। तीसरा, अगर आपको लग रहा है मिडफील्ड में माइकल डी ओलिवेरा फ्लॉप होंगे, इनके प्लेस में भी आप या तो एक फोर्थ डिफेंडर लेते हैं अल हिलाल का, या आप एक अल ताउन के जो डिफेंडर है जीरोटो उनको भी पिक करके चल सकते हैं। कैप्टनसी में मित्रोविच को ही दूंगा, क्लियर कट ऑप्शन है। वाइस कैप्टनसी अगर आप अल हिलाल को बैक कर रहे हैं, सालिम अल दबसारी और मेलकम दोनों अच्छे ऑप्शन आप इन दोनों में किसी को दे सकते हैं। किसी को लग रहा है क्लोज मैच होगा, वो जाओ पेड्रो या बैरो जो भी अटैकर ले रहा है उसको भी अपना वीसी कर सकता है। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम थी। अपडेटेड फाइनल टीम के लिए आपको ज्वाइन करना है मेरे Telegram Channel से। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको या तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए।